हेलो फ्रेंड्स, एक बार से फिर से आप सबका स्वागत है हमारे चैनल furniturehouse में। दोस्तों आज की वीडियो में आपको कंप्लीट डिटेल बताऊंगा sofa लेने से पहले किन किन चीज़ों का ध्यान रखें। तो दोस्तों अगर आप sofa लेने जा रहे हैं ये video ज़रूर देखें और आपको ये video देखने के बाद पूरी नॉलेज मिल जाएगी sofa लेने से पहले हम किन किन चीज़ों का ध्यान रखें। तो दोस्तों अगर मैं सबसे पहले सोफ़े की बात कर लूँ, सोफ़े किस टाइप के होते हैं, तो दोस्तों अगर सबसे पहले ये sofa देखेंगे आप तो दोस्तों ये एल शेप sofa हो जाएगा और ये sofa जो एल शेप हो जाएंगे, ये सोफ़े एल शेप होते हैं दोस्तों। और जो ऐसे सोफ़े होते हैं दोस्तों उनको फाइव सीटर sofa कहते हैं, फाइव सीटर sofa इन सबको कहते हैं, क्योंकि थ्री सीटर ये वन वन, ये फाइव सीटर सोफ़े होते हैं। और दोस्तों जो वुडन सोफ़े होते हैं वो ये वाले आप देख सकते हैं, जिनके हैंडल लकड़ी के होते हैं उनको वुडन sofa कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले अगर आप कोई भी sofa लेते हैं, एल शेप sofa लेते हैं, कॉर्नर sofa लेते हैं, इनको एल शेप sofa भी कहा जाता है और कॉर्नर sofa भी कहा जाता है, वो आपकी मर्जी है, आप कुछ भी बोलिए। तो दोस्तों सबसे पहले sofa लेने से पहले आप हमेशा ध्यान रखेंगे जो भी आप sofa लें तो उसका साइज़ हमेशा जान लें, मतलब अपने रूम का एक अकॉर्डिंग साइज़ लें और इस उसी अकॉर्डिंग अपना sofa बनवाएं या उसी अकॉर्डिंग अपना sofa खरीदें, किसी भी दुकान से आप खरीदें तो सबसे पहले आप साइज़ उसका ध्यान रखें कि उसका एक साइज़ होना चाहिए जो मेरे अकॉर्डिंग मैच हो, वरना अगर वो sofa आपके घर पे आने के बाद बड़ा हो जाएगा या छोटा हो जाएगा। फॉर एग्जांपल जैसे sofa सात बाई नौ का कॉर्नर sofa है, सात फुट लंबा और नौ फुट चौड़ा। उसके साथ साथ अगर आपके रूम में इतनी जगह नहीं है और अगर आप ये sofa ले लेंगे तो आपके रूम में नहीं आएगा, क्या पता लेने के बाद वो दुकानदार वापस भी ना करे। तो हमेशा सबसे पहले sofa कहीं से भी लें तो सबसे पहले अपने घर का साइज़ चेक कर लें, उसके बाद sofa लें। उसके साथ साथ दोस्तों अगर आप एल शेप सोफ़े में हमेशा आपको सेंटर टेबल मिलेगा, जैसे आप इस देख सकते हैं ये तीन बाई तीन की सेंटर टेबल है, ये तीन बाई तीन की सेंटर टेबल, उसके साथ दो आपको दो पफी हमेशा मिलेंगे। कॉर्नर सोफ़े में हमेशा आपको सेंटर टेबल और पफी हमेशा मिलेगा, वो आपकी मर्जी, आप नहीं लेते हैं लेकिन हमेशा इसका पूरा सेट रहता है, सेंटर टेबल और दो पफी। और दोस्तों सेंटर टेबल देख रहे हैं, जो सेंटर टेबल आपको थोड़ी बड़ी लग रही होगी क्योंकि सेंटर टेबल का जो साइज है वो तीन बाई तीन है। हमेशा सेंटर टेबल, हमेशा आप कहीं से भी sofa लें तो सेंटर टेबल हमेशा तीन बाई तीन की लीजिए, वो इसलिए थोड़ी दिखने में भी अच्छी लगती है, थोड़ा अच्छा इसका लुक आता है। और जो दोस्तों पफी है, क्योंकि नॉर्मली लोग ढाई बाई ढाई की बनाते हैं, तो ढाई फुट लंबी ढाई फुट चौड़ी, तो आप ढाई बाई ढाई की ना लें, तीन बाई तीन की लें, बाकी आपकी मर्जी, आप ढाई बाई ढाई की भी ले सकते हैं। उसके साथ साथ दोस्तों इसकी और भी डिज़ाइन आते हैं सेंटर टेबल में, गोल में भी ले सकते हैं आप, और भी इसके डिज़ाइन आते हैं। तो अब मैं बात करता हूँ पफ़ी की। दोस्तों इन जो दो इसके साथ जो मिलते हैं उनको दोस्तों पफ़ी कहते हैं। हमेशा बड़े ही पफ़ी लें, थोड़ा दिखने में थोड़े बड़े हों, बड़े मतलब जो थोड़ा स्टैंडर्ड साइज़ है। आप देख सकते हैं ये भी पफ़ी हैं, इसका भी साइज़ डेढ़ बाई डेढ़ है। अगर ये एक बाई एक के होते तो उतने अच्छे नहीं लगते। जैसे सेंटर टेबल देख रहे हैं आप तो तीन बाई तीन के सेंटर टेबल है, अगर ये ढाई बाई ढाई की होती तो इतनी अच्छी नहीं लगती। उसके साथ साथ दोस्तों हमेशा sofa लेने से पहले हमेशा उन जिन भी दुकान से आप sofa ले रहे हैं तो हमेशा ये बात ज़रूर जान लें कि इसमें कौन सी लकड़ी की। सबसे पहले दोस्तों जो sofa बनता है इसका फ्रेम बनता है, आप देख सकते हैं ये sofa है, इसका जो पहले सबसे पहले इसका फ्रेम बनता है सोफ़े का। कोई भी sofa आप लेंगे, सेंटर टेबल है, इनका फ्रेम बनता है। दोस्तों जो फ्रेम बनता है वो लकड़ी और प्लाई पे बनता है। आप उनसे हमेशा ज़रूर ये बात पूछ लें कि हाँ सोफ़े का जो आप फ्रेम बना के दे रहे हैं वो किस लकड़ी पे इसका फ्रेम बना हुआ है। लकड़ी कोई भी हो सकती है, नीम हो सकती है, बबूल हो सकती है, साखू हो सकती है, सागवान होती है, सागवान हो सकती है, वो उनके ऊपर है वो कौन सी लकड़ी का आपको बना के दे रहे हैं। वैसे भी ये sofa बनने के बाद आप अंदर से खोल के देख के पाएंगे नहीं, वो भी एक तरीका होता है, आप आराम से उसे खोल के देख सकते हैं, बहुत ईजी तरीका होता है। वो हो सकेगा तो अगर आप चाहेंगे तो कमेंट बॉक्स मुझे कर दीजिएगा, तो मैं उसके लिए भी एक छोटी सी video बना के आपको दे दूंगा। नीम की लकड़ियाँ आप उनसे लीजिए कि ये हमको नीम पे बना के दीजिए या फिर सागवान पे बना के दीजिए। दोस्तों सागवान की लकड़ी पे आप sofa लेंगे तो थोड़ा महंगा मिलेगा, लेकिन हाँ सागवान की लकड़ी सबसे बेस्ट होती है। उससे भी ऊपर लकड़ियाँ होती हैं लेकिन सागवान बेस्ट मानी जाती है। अगर आप वो सागवान पे नहीं बना के दे रहे हैं तो नीम पे लीजिए, सूखी नीम पे लीजिए, गीली नीम मतलब लकड़ियाँ जो लीजिए वो पूछिए हमको लकड़ी पे आप बना के दीजिए, कोई भी लकड़ी बना के दीजिए लेकिन सूखी लकड़ी पे आप बना के दीजिए। लकड़ी अब गीली होती है तो उसके बाद जो सूखती है तो उसके बाद वो लकड़ी ऐंठ जाती है, फट जाती है। इसीलिए आप कहीं भी से sofa लें तो सूखी लकड़ी पे लें और उसके साथ सागवान की लकड़ी अगर वो दे रहे हैं तो सबसे बेस्ट है, नहीं तो नीम की लकड़ी लीजिए, जामुन की लकड़ी लीजिए, वो लकड़ी लीजिए जिस पर जो उस पर घुन ना लगे, वो लकड़ी की आप sofa का फ्रेम उनसे लीजिए। उसके बाद दोस्तों बात आती है कि जो फॉर्म है, फॉर्म की क्या गारंटी है। आप उनसे ज़रूर फॉर्म की गारंटी लीजिए कि हाँ फॉर्म जो है वो फॉर्म बैठेगी नहीं, और लकड़ी का फ्रेम की आपने गारंटी दिया है तो फॉर्म की गारंटी भी दीजिए कि फॉर्म की गारंटी कितने साल की रहेगी। मिनिमम आप सात साल की गारंटी उनसे लीजिए, सात साल की गारंटी आप उनसे लीजिए। और ये चीज़ बिल पे ज़रूर मेंशन करवाइए, जो फ्रेम है, जो किस चीज़ का वो फ्रेम बना के दे रहे हैं वो चीज़ बिल पे मेंशन करवाइए, और जो फॉर्म है वो किस क्वालिटी की है और उसकी क्या गारंटी है वो भी हमको मेंशन करके दीजिए बिल पे। उसके बाद दोस्तों आती है फैब्रिक की बात। फैब्रिक मतलब दोस्तों ये कपड़ा, कपड़ा किस क्वालिटी का लगा के दे रहे हैं। आप सबसे पहले उनसे बुकलेट ले लीजिए कि हाँ आप बुकलेट दिखा दीजिए किस क्वालिटी का आप कपड़ा लगवा रहे हैं, तो वो चीज़ आप ज़रूर देख लीजिए। कपड़ा सबसे मस्त होता है कि थोड़े टाइम बाद ये आता है रैक्सीन में दोस्तों ये प्रॉब्लम आती है, थोड़े टाइम बाद ये उखड़ने लग जाती है रैक्सीन, तो आप उनसे ज़रूर इन चीज़ की मेंशन करवा लीजिए। अगर रैक्सीन अगर आप लेते हैं तो उनसे पूछ लीजिए, लोकल रैक्सीन मत लगाइएगा आगे उखड़े ना। अगर वो रैक्सीन लगा के दे रहे हैं तो उसकी भी आप गारंटी ज़रूर ले लीजिए कि कितने साल की गारंटी दे रहे हैं। मिनिमम फाइव ईयर्स की गारंटी ज़रूर लीजिए कि रैक्सीन उखड़े ना, फटे ना। बाकी कपड़ा तो आपकी बाकी कपड़े में कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, रैक्सीन में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आती है। तो दोस्तों इसके बाद अगर मैं फाइव सीटर की बात करूं, दोस्तों अगर आपका रूम ज़्यादा बड़ा नहीं है तो आप फाइव सीटर लीजिए। फाइव सीटर में जो जो मैंने क्वालिटी एल शेप में आपको बताई वो क्वालिटी आप ज़रूर इसमें चेक करें, वो क्वालिटी आप ज़रूर इसमें चेक करें फाइव सीटर सोफ़े में। ये सारी क्वालिटी आप ज़रूर चेक करें फाइव सीटर और एल शेप लेने से पहले। और उसके साथ दोस्तों अगर मैं वुडन सोफ़े की बात करूं, दोस्तों ये देख सकते हैं वुडन sofa है। दोस्तों वुडन सोफ़े का लेने से पहले आप सबसे पहले उसकी लकड़ी चेक करिए, क्योंकि सबसे ज़रूरी उसकी लकड़ी होती है। आप कहीं से भी sofa वुडन लेंगे तो आप उनसे लकड़ी ज़रूर पूछिए, लकड़ी आप कौन सी हमको लगा के दे रहे हैं। दोस्तों वुडन सोफ़े में हमेशा सागवान की ही लकड़ी सक्सेसफुल है और लकड़ी सक्सेसफुल नहीं है, इसलिए आप कहीं से भी sofa लें वुडन तो सागवान की लकड़ी के साथ ही लें और नॉर्मल लकड़ी पे आप मत लीजिए sofa, क्योंकि थोड़े टाइम बाद वो फट जाएगा या फिर टूट जाएगा, उसके ज़्यादा चांसेस होते हैं टूटने के। इसलिए सागवान की लकड़ी पे ही आप उनसे sofa लीजिए और पॉलिश देखिए कि किस क्वालिटी की वो पॉलिश आपको करके दे रहे हैं। पॉलिश की क्वालिटी आप ज़रूर चेक करिए, उसके साथ साथ आप इनकी गारंटी वारंटी ज़रूर चेक करिए। जो जो चीज़ की गारंटी देंगे वो बिल पे आप ज़रूर मेंशन करवा लीजिए। दोस्तों अगर आपको video पसंद आई तो प्लीज़ video को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। किस तरह की video देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, उस तरह की video मैं आपके लिए ज़रूर बनाऊंगा। और दोस्तों अगर आपको कोई क्वेरी है furniture रिलेटेड तो आप हमसे फ्री ऑफ कॉस्ट पूछ सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।